मित्रो नमस्कार मैं वहित्यरत्नम संधिक पटेल निरामय आईव्यदिक हॉस्पिनल सूरत भुजरत इंग्यास है मेरे साथ मेरे एस्टोसेट डॉक्टर कवरंग हर्ता जी आज मैं छोटी-छोटी वीडियो क्लिफ्स बना करके वाट इस रिपोर्डिंग सिस्टम और उसकी क्या जरूरत है इस कोरोना काल में तो उसकी हम स्रणी के सुभवात करते हैं सबसे पहला इन्वेस्टिकेशन जो लोग करा थे आई एल 6 इंटर्म यूके 6 प्लाज्मा इस रिपोर्ट की क्यों जरूरत है जिस रोगे को इंफेक्शन हुआ हो उस इंफेक्शन का मुल्यांकर्ण करने के लिए आई एल 6 रिपोर्ट किया जाता है पॉइंट्री एमल उसकी न्यूंटर्म वैल्यू है अगर वो बढ़ता है तो इंफेक्शन है और यह जो रिपोर्ट जो है ओ फीवर को डेखने के लिए एक मिडियेटर है किस किस डिसीज में क्या कोरोना खल नहीं निकालते हैं ना ऐसा नहीं है इंव्यून शप्रेंड डिस्टीज रूमेटोइल आर्थराइडिस लूपस एरिटेमेटस एंकायलोजिंस पॉडियूराइडिस और इंट्रेस्टेंड के काफी सारे इंफेक्शन में इस ज्यादा आती है तो मैंने बता है फीवर मेडियेटर है तो वाइरल लोड आप ट्री कर सकते हैं इसमें वाइरल लोड कितना है अगर आईल 6 ज्यादा है तो क्या किस्ता करने चलिए टेबलेट डा इस ड्रग अप चोईस आरुग्यवर्द्यनी संसमनी एंड मरीज पाई द टेबलेट काड़ी शीरी परपट समिश्रन या तो ज्वरग नयोग उसके साथ में रिभून की फिरास अब दे सकते हैं और चिप्टो मेटिकली रेस्पिक कब शिरप अब दे सकते हैं ताकि इंफेक्शन जो बड़ा हुआ है वो काम कर सकते हैं तो आई एन 6 इंटर ल्यू प्रोना में रिपोर्टिंग करवाई जाता है प्लीज समझ ये आई एन 6 का महत्वा और उसके इसाफ़ साथ चिकिशा कीजिए दन्यावाद मैं वाई दिरत्नम संदिप पटेल निरामाय आई विदिक होस्पिटल शूर्ट पीराट इंडिया से मेरा संपाथ नंबर 9426814462 निरामाय आई विदा यह मेरी यूट्यूब चैनल है चैन कीजिए सब्सक्राब कीजिए और मेरे विडियों को लोगों तक पहुचाएए मेरे वेबशाइद निरामाय आई विदा डॉट कॉम एनी सब्सक्राइशन प्लीज कॉंटेक्ट धन्यावाद